Hello everyone, welcome to the selection mentor. हम लोगों की जो क्वेश्चन सीरीज चल रही है टेक्नोलॉजी की, तो हम लोग उसी को आगे अग्रसर करते हुए हम लोग आज जो प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू। ठीक है, तो इसके लिए है क्या कि आप लोगों के जो भी अपडेट्स हुए, ठीक है, जितने भी अपडेट्स हैं, तो उसके लिए आप लोगों, हम लोगों के जो सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं, यानी कि टेलीग्राम, Instagram और फेसबुक, उसको जरूर ज्वाइन करिए और साथ ही साथ फॉलो अप भी जरूर करिए। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को पूरा डिटेल दिया हुआ है कि कौन से हमारे सोशल मीडिया जहां से हम लोगों को विभिन्न चीजों के जो भी हमारे एग्जाम अपडेट, ठीक है, या एग्जाम के अपडेट के अलावा अगर हम लोग बात करें कि जो आपके तरीके हैं, स्ट्रेटजी क्या अपनानी या किस तरीके की स्ट्रेटजी को अपना करके हम लोग ये जान सकते हैं कि कैसे हम लोगों का selection आसान होगा, वो सारे अपडेट्स आपको यहाँ पर, तो ज्वाइन जरूर करिए। देरी न करते हुए मूव करते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। The tree which sends down roots from its branches to the soil is, यानी कि वह वृक्ष जो मिट्टी में अपनी डालों से जड़ों को पहुंचाता है वो कौन सा वृक्ष है? ठीक है, ऑप्शंस है आपके यहाँ पर ओक प्लांट, पाइन, बनियान या पाम। तो देखिए, हम लोगों ने बहुत सारे ऐसे वृक्ष देखे हुए हैं जो कि क्या करते हैं, जो काफी बड़े हो जाते हैं डे बाय डे, ठीक है, और फिर उसके बाद क्या होता है कि उनकी ब्रांचेस से, यानी कि जो उनकी डालें होती हैं, टहनियां होती हैं, उन डालों से कुछ आपकी रूट्स निकलती हैं जो कि आपकी एयरी रूट्स भी कहलाती हैं। ठीक है, या ये आपका क्या है, एयरी रूट्स जो होती हैं ये वृद्धि करती रहती हैं और फिर धीरे से जाकर के ये सॉइल में, मिट्टी में जम जाती हैं और फिर वृक्ष की उस क्षेत्र में वृद्धि और बढ़ जाती है। ठीक है, तो ऐसा हम लोगों ने खास तौर पर बरगद के पेड़ में, पीपल के पेड़ में, ठीक है, पाखर के पेड़ में देखा हुआ है। नहीं देखा है तो जाकर के देखिएगा, कुछ टहनियों से लकड़ी हुई, लटकी हुई आपको जड़ें नजर आती हैं, वो डालें नहीं होती हैं, वो जड़ें होती हैं। ठीक है, और इन्हीं की वजह से पौधे की वृद्धि यानी कि उसका क्षेत्र बढ़ता जाता है। ठीक है, तो ये आपका किस पेड़ में पाया जाता है, तो बनियान ट्री यानी कि बरगद यहाँ पर राइट होगा। ठीक है, ओक प्लांट जो है जिसको कि शोक वृक्ष के नाम से जाना जाता है। ठीक है, क्लियर। पाम ऑयल आपका इंपोर्ट किया जाता है इंडिया में, जो कि एडिबल ऑयल जिससे कि रिफाइंड बनाया जाता है। ठीक है, तो ये सभी चीजें आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the electric bulb filament is made of, यानी कि जो हमारा विद्युत बल्ब होता है ये इसका जो तंतु होता है ये किस चीज का बना होता है। देखिए बल्ब अगर आप लोग देखें ठीक है, किसी भी इलेक्ट्रिक बल्ब को अगर आप कि ये एक आपका क्या है, इलेक्ट्रिक बल्ब है मान लीजिए, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक बल्ब में आप लोग देखते हैं कि इसके अंदर आपको दो वायर्स ऐसे नजर आते हैं और उनमें आपको एक फिलामेंट यानी कि एक तंतु नजर आता है। जब हम इसमें फ्लो कराते हैं तो ये क्या हो जाता है, ये ग्लो होने लगता है, यानी कि जलने लगता है या रोशनी पैदा करता है। तो यही जो फिलामेंट है, ये फिलामेंट किस चीज का बना होता है? कॉपर, ये कि आपका क्या है, कंडक्टर है। लेड, ये भी आपका क्या है, कंडक्टर है, यानी कि विद्युत का सुचालक है। एल्यूमिनियम, ये भी सुचालक है और टंगस्टन ये भी। तो जो विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट होता है वो बेटा यूज किया जाता है टंगस्टन का। क्यों? क्योंकि टंगस्टन हमारी एक ऐसी धातु है, देखिए एक क्वेश्चन और है कि टंगस्टन का जो सिंबल होता है पीरियोडिक टेबल में देखेंगे तो वो आपको क्या मिलेगा, डब्लू मिलेगा। ठीक है, टंगस्टन का जो आपका क्या होता है, जो सिंबल होता है बेटा वो क्या होता है, वो आपका होता है डब्लू। ठीक है, और साथ ही साथ अगर देखें तो टंगस्टन का ही इस्तेमाल फिलामेंट में क्यों किया जाता है, ठीक है, टंगस्टन का ही इस्तेमाल क्यों किया जाता है, तो टंगस्टन का जो मेल्टिंग टेम्परेचर है, ठीक है, जो मेल्टिंग टेम्परेचर या मेल्टिंग पॉइंट है, यानी कि इसका जो गलनांक है वो कितना होता है टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट, ये आपका 3410 डिग्री सेल्सियस के पास होता है। और ये सभी धातुओं में क्या है, सबसे ज्यादा यानी कि सबसे अधिक कौन सी धातु है, गलनांक वाली धातु है, और इसीलिए बल्ब में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, brass get discoloured due to the presence of which gas in air, यानी कि जो हमारा कांसा होता है, कांसा क्या होता है बेटा, एक मिश्र धातु होती है। ठीक है, कांसा क्या होता है, मिश्र धातु होती है। तो जो मिश्र धातु है कांसा, ये किस हवा में किस गैस की उपस्थिति के कारण इसका रंग बेरंग हो जाता है, यानी कि डिस्कलर्ड हो जाता है, अपना रंग ये खो देता है। ठीक है, ऑप्शंस है ऑक्सीजन, हाइड्रोजन सल्फाइड, नाइट्रोजन या सल्फर डाइऑक्साइड। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसमें से कौन सा आंसर होगा। देखिए जो भी धातुएं हैं, धातुओं में ऑक्सीडेशन होता है, वो जंग उनमें लगता है, लेकिन जब हम लोग उनको एलॉय बना देते हैं, यानी कि मिश्र धातुओं में परिवर्तित कर देते हैं, तो मिश्र धातु के होने के कारण उनमें जो ऑक्सीडेशन का रेट है वो घट जाता है। ठीक है, लेकिन फिर भी आपके जो ब्रास होते हैं, जो होता है ये भी आपका डीकलराइज्ड हो जाता है, या पीतल जो है काफी दिन तक अगर रखा रहे तो वो भी डीकलराइज्ड हो जाता है, उसका रंग बेरंग हो जाता है। तो यहाँ पर कांसे के केस में क्या है कि कौन सी गैस जिम्मेदार है, तो इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, यानी कि हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण ये क्या हो जाती है, ये बेरंग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a non metal which remain liquid at room temperature, यानी कि वो कौन सी ऐसी अधातु है जो आपका सामान्य कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में रहेगी या द्रव अवस्था में रहती है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हिंदी में थोड़ा प्रॉब्लम है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर होगा कौन, वह कौन सी कौन सी यानी कि निम्न में से कौन सी ऐसी धातु है जो सामान्य कमरे के पर द्रवित अवस्था में है। ऑप्शंस है, अधातु की बात हो रही है पहली चीज, यानी कि नॉन मेटल की बात हो रही है तो मेटल कोई नहीं आएगा, यानी कि जो आपका मरकरी है, मरकरी जिसको कि हम लोग कहते हैं पारा, और ये धातु होता है जो कि द्रव द्रवित धातु है, द्रव अवस्था में धातु रहती है। और, और यहाँ पर देखा जाए ऑप्शंस हैं आपके फास्फोरस, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ब्रोमीन। ब्रोमीन अकेला ऐसा नॉन मेटल है, यानी कि ये अकेली ऐसी अधातु है जो कि सामान्य कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में रहती है। और आयोडीन आपका क्या है, आयोडीन से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है कि आयोडीन ऐसी अधातु है जिसमें कि एक विशेष चमक होती है जो कि अधातुओं के लक्षण से बिल्कुल अलग। ठीक है, तो यहां पर इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है हमारा, chlorophyll is a natural compound in which central metal is, यानी कि क्लोरोफिल जो है ये एक प्राकृतिक यौगिक होता है जिसमें केंद्रीय धातु यानी कि सेंट्रल मेटल क्या होता है। ठीक है, ऑप्शन है आपके कॉपर, मैग्नीशियम, आयरन और कैल्शियम। तो देखिए केंद्रीय धातु यानी कि केंद्रीय सेंट्रल मेटल, जैसे कि हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन एक टेट्रामर होता है यानी कि चार मोनोमर से बना होता है, और हीमोग्लोबिन का जो सेंट्रल एलिमेंट होता है, केंद्रीय तत्व होता है, वो आयरन होता है। लेकिन यहाँ पर बात किसकी हो रही है बेटा, क्लोरोफिल की, यानी कि पर्णहरिम की बात हो रही है। तो पर्णहरिम में जो केंद्रीय तत्व होता है दैट इज मैग्नीशियम होता है। ठीक है, क्या होता है, मैग्नीशियम होता है। ठीक है, तो पर्णहरिम का जो केंद्रीय तत्व है वो क्या होगा बेटा, दैट इज मैग्नीशियम. ठीक है, तो राइट आंसर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is used in pencil. Pencil में निम्न में से किससे किसका उपयोग किया जाता है, सिलिकॉन, चारकोल, फास्फोरस या ग्रेफाइट। तो पेंसिल हम लोग बचपन से देखते आ रहे हैं और हम सभी लोग इस्तेमाल भी करते आ रहे हैं। ठीक है, और हम लोग ये जानते हैं कि पेंसिल में जिससे कि हम लोग लिखते हैं वो क्या कंपोनेंट होता है, दैट इज ग्रेफाइट. और इवन जो हमारे एस्ट्रोनॉट होते हैं, स्पेस की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, अंतरिक्ष यात्री होते हैं, वो क्या करते थे, वहां पर उनके लिए अलग पेन डिजाइन किया गया, वहां पर पेंसिल का इस्तेमाल किया जाता क्योंकि वहां जीरो ग्रेविटी होती है और इस वजह से अगर कभी उसकी नोक टूट गई तो वो फ्लोट करती रहेगी और क्या होगा, लोगों को हानि पहुंचा सकती। ठीक है, क्लियर। तो ग्रेफाइट का इस्तेमाल किया जाता है। अब देखिए ग्रेफाइट से संबंधित एक और प्रश्न पूछा जाता है कि ग्रेफाइट जो है ये क्या है, ये कार्बन का एक अपरूप है। ठीक है, ग्रेफाइट क्या है, ये कार्बन का, ठीक है, ये कार्बन का क्या है, एक अपरूप है। ठीक है, ये कार्बन का क्या होता है, एक अपरूप होता है। ठीक है, और साथ ही साथ अगर देखें तो इसमें जो कार्बन स्ट्रक्चर होता है वो टेट्रामर होता है, यानी कि चतुष्फलकीय संरचना होती है कार्बन की। ठीक है, तो ये भी प्रश्न याद रखिएगा। ठीक है, और इसमें एक चमक भी होती है। ठीक है, तो ग्रेफाइट इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following metal form an amalgam with other metal, यानी कि वो कौन सी ऐसी धातु है जो दूसरी धातु के साथ मिल करके अमलगम बनाती है। ठीक है, अमलगम बनाने का काम या अमलगम बनाने की जो प्रॉपर्टी होती है वो खासतौर पर एक विशेष प्रकार की धातु में होती है जो कि द्रवित अवस्था में रहती है। यहाँ पर ऑप्शंस हैं टिन, मरकरी, लेड और जिंक। तो इसका राइट आंसर जो कि द्रवित अवस्था में रहती है और अमलगम बनाती है दैट इज मरकरी, यानी कि बी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the gas usually filled in electric bulb is, यानी कि वह गैस जो सामान्यतः विद्युत बल्ब बल्ब में भरी जाती है, यानी कि जो हम लोग इलेक्ट्रिक बल्ब, अब तो खैर एलईडी आ गया है। एलईडी क्या है, एलईडी जो होता है बेटा एलईडी, ये तीन लेटर से का समावेश है। इसमें देखा जाए तो इसको क्या कहते हैं, लाइट इमिटिंग डायोड। ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, लाइट इमिटिंग डायोड कहा जाता है, और हम लोग इस समय पर ज्यादातर इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, जबकि जो इलेक्ट्रिक बल्ब होते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब में किस गैस का इस्तेमाल किया जाता है, तो वहां पर आपकी जो इनर्ट गैस है, अक्रिय गैस है, उसका इस्तेमाल करते हैं। और इनर्ट गैसेस में यहाँ पर ऑप्शंस में दिया हुआ है हीलियम, ऑर्गन, रेडॉन। ये तो इनर्ट गैस है। ऑक्सीजन का इस्तेमाल इसलिए नहीं करते हैं क्योंकि जब धातु गर्म होगी तो गर्म होने पर ऑक्सीजन की अगर प्रेजेंस होगी तो उसकी वजह से क्या होगा, वो ऑक्सीडाइज हो जाएगी, जंग लग जाएगा और बल्ब हमारा फ्यूज हो जाएगा। इसीलिए ऑक्सीजन का इस्तेमाल कभी नहीं किया जाता। ठीक है, जब थॉमस अल्वा एडिसन इस पर रिसर्च कर रहे थे, बल्ब का आविष्कार कर रहे थे, तो उन्होंने इन सबको भर करके देखा था, लेकिन उन्होंने जो इनर्ट गैस भरी, जो कि हमारे वायुमंडल में पाई जाने वाली सबसे ज्यादा मात्रा में अक्रिय गैस, जो इनर्ट गैस जो है वो भी आपका ऑर्गन ही है और बल्ब में भी इसी का इस्तेमाल किया जाता है, तो दैट इज ऑर्गन, यानी कि ऑप्शन बी। ठीक है, तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है हमारा, the chemical name of the washing soda, धावन सोडे का रासायनिक नाम होता है। देखिए बेटा, धावन सोडा और खाने वाला सोडा, इसमें अक्सर सॉरी, इसमें अक्सर हम लोगों को क्या होता है, कंफ्यूजन हो जाता है, यानी कि कौन सा धावन सोडा है और कौन सा खाने वाला सोडा है, ठीक है। तो यहाँ पर दो फॉर्मूले होते हैं, तो उनमें अगर देखा जाए तो एक तो है आपका सोडियम कार्बोनेट, दूसरा है कैल्शियम बाइकार्बोनेट, तीसरा है सोडियम बाइकार्बोनेट और चौथा है कैल्शियम कार्बोनेट। तो यहाँ पर देखा जाए तो दो कैल्शियम के कंपाउंड है और दो यहाँ पर सोडियम के कंपाउंड है, जबकि खाने वाला सोडा और धोने वाला सोडा दोनों में क्या होता है, सोडियम होता है, यानी कि Na, ठीक है, सोडियम प्रेजेंट होता है। सोडियम का सिंबल क्या होता है, Na से रिप्रेजेंट करते हैं हम लोग, ठीक है। तो अगर फॉर्मूला, कई बार फॉर्मूला भी दे देता है ऑप्शन में पहचानने के लिए, तो यहाँ पर क्या है, एक तो होता है NaHCO3 और दूसरा होता है आपका Na2CO3, ठीक है, NaHCO3 और Na2CO3, ये दो आपके क्या है, ये आपके केमिकल कंपाउंड यानी कि रासायनिक यौगिक है। और इन यौगिकों के आधार पर अगर हम देखें तो आपका एक है सोडियम बाइकार्बोनेट और दूसरा है सोडियम कार्बोनेट। तो जो सोडियम कार्बोनेट है उसको लिखते हैं Na2CO3, जबकि जो सोडियम बाइकार्बोनेट है उसको हम लोग लिखते हैं NaHCO3, ठीक है। अब जैसे मान लीजिए कि आप लोगों को खाना बनाना नहीं आता, हम लोग घर में क्या करते हैं कि मेड लगा लेते हैं काम करने की, बाई, तो बाई आएगी तो वो खाना बनाएगी, ठीक है, हम लोगों की ये सामान्य संकल्पना है, ठीक है। तो बाई आएगी तो वो क्या करेगी, वो खाना बनाएगी। तो आपका जो सोडियम बाइकार्बोनेट है, बाई आ गई ना, तो ये खाना बनाएगी, यानी कि ये क्या हो गया, खाने वाला सोडा। और दूसरा क्या है, सोडियम कार्बोनेट। तो सोडियम कार्बोनेट क्या यहाँ पर बाई आई, नहीं आई, तो बाई नहीं आई तो कपड़े तो धो ही सकते हो। तो जो आपका Na2CO3 है, यानी कि जो आपका सोडियम कार्बोनेट है, ये होता है आपका बेटा वॉशिंग सोडा, ठीक है, वॉशिंग सोडा होता है। जबकि जो आपका सोडियम बाइकार्बोनेट है ये एडिबल सोडा यानी कि आपका खाने वाला सोडा होता है। ये क्या होता है, खाने वाला सोडा होता है, ठीक है, यानी कि NaHCO3, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, the quartz crystal normally used in quartz clock is chemically, यानी कि जो क्वार्ट्ज क्रिस्टल है जो कि सामान्यतः हम लोग क्वार्ट्ज घड़ी में इस्तेमाल करते हैं, इसको रासायनिक रूप से क्या कहा जाता है? ऑप्शन है आपका silicon dioxide, germanium oxide, sodium silicate या कैल्शियम सिलिकेट, ठीक है, क्लियर। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें तो ये सिलिका यानी कि भाई क्वार्ट्ज जो होता है, क्वार्ट्ज क्रिस्टल से आपके ग्लास बनाए जाते हैं, कांच के इक्विपमेंट्स बनाए जाते हैं, ठीक है। लेकिन और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो क्वार्ट्ज का सबसे मुख्य रूप से जो इस्तेमाल किया जाता है वो प्रिज्म को बनाने, प्रिज्म जो कि क्या करता है, लाइट रेज को यानी कि प्रकाश की किरणों को क्या कर देता है, उनमें डिस्पर्स कर देता है और डिस्पर्जन के बाद उनका एक्सपेंशन और हमें क्या मिल जाता है, विबग्योर, यानी कि हमें क्या मिल जाता है, रेनबो मिल जाता है। ठीक है, क्लियर। तो जो सिलिकॉन है, जो क्वार्ट्ज है, क्वार्ट्ज में क्या होगा, वहां पर ये सैंड से यानी कि सिलिकॉन का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अब सोडियम सिलिकेट में भी सिलिकॉन है, कैल्शियम सिलिकेट में भी सिलिकॉन है और सिलिकॉन डाइऑक्साइड में भी सिलिकॉन है। तो यहां पर देखा जाए तो जो जर्मेनियम डाई जर्मेनियम ऑक्साइड है ये तो आंसर गलत हो गया क्योंकि इसमें सिलिका है ही नहीं, सिलिका यानी कि सैंड। अब यहां पर क्या है कि जो सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है इसका बना होता है क्या, हमारा क्वार्ट्ज क्रिस्टल बना होता है, यानी कि क्वार्ट्ज के कण को बनाया जाता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा, ए होगा। अगला प्रश्न है हमारा, ठीक है, यहां पर एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि आपका एक क्वेश्चन आपका ये भी रहता है कि जो कांच होता है, ठीक है, ये किसका किसका मिक्सचर होता है, तो सोडियम सिलिकेट, कैल्शियम सिलिकेट और सिलिका, ठीक है, और सिलिका, इन तीनों चीजों को मिला करके जब 1400 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है तो मिलता है हमें क्या, तो हमें मिलता है ग्लास, यानी कि कांच मिलता है, वो भी किस रूप में, इन लिक्विड फॉर्म, यानी कि द्रवित रूप में। ठीक है, और फिर उसको हम लोग अलग-अलग शेप में कन्वर्ट करके हम लोग डिफरेंट कंपोनेंट्स बना लेते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, which gas is not known as green house gas, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ऐसी है जो कि हरित गृह गैस नहीं कहलाती। ठीक है, ऑप्शन है आपके मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड, सीएफसी या हाइड्रोजन। तो आप लोगों को हमने बताया हुआ है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, ग्रीन हाउस गैसेस की कभी भी बात की जाए तो आप लोगों को एक चीज याद रखना है, क्या बेटा, मीना का, मीना का जलवा है। ठीक है, क्या याद रखना है, मीना का जलवा है। ठीक है, मी यानी कि मीथेन हो गया, ना यानी कि क्या हो गए आपके नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स हो गए यानी कि NOx, का यानी कि CO2 हो गया, और जलवा है क्या है आपका जल वाष्प यानी कि वाटर वेपर हो गया। ठीक है, वाटर वेपर हो गया, और इसके बाद बचता है क्या, CFC। तो ये आपकी जो पांच कंपोनेंट है, मीथेन, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, यहाँ पे नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में NOx क्यों लिखा है, क्योंकि एक तो होता है नाइट्रस ऑक्साइड जिसको कि लाफिंग गैस कहते हैं, और दूसरा होता है आपका आ, आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो ये नाइट्रोजन के दोनों जो ऑक्साइड्स हैं ये आपके NOx के रूप में रिप्रेजेंट किए जाते हैं। तो नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर, जल वाष्प और सीएफसी, तो ये हरित गृह प्रभाव कॉज करवाते हैं, ठीक है। तो अब इनमें कौन सा नहीं है, तो आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन को कहा जाता है आवारा तत्व, तो किसका, क्योंकि इसका आवर्त सारणी में स्थान फिक्स नहीं होता। साथ ही साथ अगर देखें तो आवर्त सारणी के अलावा हाइड्रोजन जो है ये हमारे पूरे सृष्टि यानी कि पूरे ब्रह्मांड में सबसे ज्यादा मात्रा में पाया जाने वाला जो तत्व है वो आपका हाइड्रोजन है। पूरे ब्रह्मांड यानी कि पूरी गैलेक्सी में सबसे ज्यादा अमाउंट में क्या होता है, तो सबसे ज्यादा अमाउंट में हाइड्रोजन गैस प्रेजेंट है, ठीक है। तो आवारा तत्व और सबसे ज्यादा ज्वलनशील गैस की बात की जाए तब भी क्या है, हाइड्रोजन में। रॉकेट ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है, तो हाइड्रोजन का ही इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो यहां पर अगर देखें तो ये आपका इसका राइट आंसर क्या होगा, हाइड्रोजन होगा। अगला प्रश्न है ब्रोमीन इज अ, ब्रोमीन एक है। देखिए ब्रोमीन की बात की जाए तो ब्रोमीन आपका क्या है, एक नॉन मेटल है यानी कि अधातु है। साथ ही साथ ये द्रव अधातु है यानी कि ये किस रूप में रहता है, ये द्रवित अवस्था में रहता है सामान्य कमरे के तापमान पर यानी कि नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर, तो लिक्विड स्टेज में रहता है। तो अब यहां पर देखा जाए ब्लैक सॉलिड बिल्कुल नहीं होगा, रेड लिक्विड हो सकता है, कलरलेस गैस बिल्कुल नहीं, गैसियस फॉर्म में पाया नहीं जाता, इनफ्लेमेबल इनफ्लेमेबल गैस यानी कि ज्वलनशील गैस बिल्कुल नहीं, क्योंकि गैसियस फॉर्म में होता ही नहीं है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, रेड लिक्विड। ब्रोमीन जो है एक ऐसी अधातु है जो कि द्रवित अवस्था में पाई जाती है सामान्य कमरे के तापमान पर, और इसको कहते हैं हम लोग रेड लिक्विड, यानी कि ये क्या है, लाल द्रव के रूप में पाई जाती है। तो बी इसका राइट। अगला प्रश्न है the hardest substance available on earth, यानी कि पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे जो कठोरतम पदार्थ है, यानी कि जिसको जो कि हार्डेस्ट कंपोनेंट है वो क्या है। ऑप्शंस है आपके टाइटेनियम, टंगस्टन, डायमंड और आयरन। तो देखिए यहाँ पर टंग जो हमारा टाइटेनियम है, टाइटेनियम कोटेड ड्रिल्स आते हैं। जब भी ड्रिल सुराख करना होता है आपको कहीं लेटर पे, दीवार पे, तो ड्रिल मशीन का इस्तेमाल करते हैं और उसमें टाइटेनियम की कोटिंग की जाती है जो कि हार्ड मेटल है। लेकिन हार्डेस्ट कंपोनेंट पृथ्वी पर जो मौजूद है, तो पृथ्वी पर धातु अधातु सारी चीजें हैं, तो टाइटेनियम आपका यहाँ पर नहीं होगा। टंगस्टन का इस्तेमाल, इसका मेल्टिंग टेम्परेचर सर्वाधिक होता है और इसका फिलामेंट में खासतौर पर, तो ये भी बहुत हार्डेस्ट नहीं है, यानी कि सबसे ज्यादा कठोरतम नहीं है। आयरन को हम लोग गर्म करके मोल्ड ही कर लेते हैं, या ऐसे भी आप लोग मोल्ड कर लेते हैं, मोड़ लेते हैं उसको, तो ये भी नहीं होगा। बचा क्या, diamond. Diamond is a hardest component on earth, यानी कि पृथ्वी पर सबसे जो कठोरतम पदार्थ वो आपका क्या है, डायमंड है। और साथ ही साथ अगर देखें तो जो डायमंड होता है, डायमंड एक कार्बन का एलोट्रॉप है जिसमें ऑक्टाहेड्रल यानी कि अष्टफलकीय कार्बन की संरचना पाई जाती है। और साथ ही साथ अगर देखें तो जो ग्लास कटर होता है, कांच को काटने के लिए जो ग्लास कटर होता है उसमें भी किसका इस्तेमाल किया जाता है, डायमंड का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो डायमंड जो है ये हार्डेस्ट कंपोनेंट पृथ्वी पर है, पृथ्वी पर सबसे कठोर पदार्थ है। लेकिन अगर अपने शरीर की बात करें तो हमारे शरीर में जो सबसे कठोरतम पदार्थ है दैट इज, ठीक है, वो क्या है, जो सबसे कठोर पदार्थ हमारे शरीर में जो मौजूद है उसको हम लोग क्या कहते हैं, that is known as enamel. ठीक है, उसको क्या कहा जाता है, इनेमल कहा जाता है। ठीक है, क्लियर, इनेमल। अब जो हमारा इनेमल है, ये इनेमल किसमें पाया जाता है, इनेमल किस चीज में होता है, तो हमारे दांतों के ऊपर जो कवरिंग होती है, ठीक है, दांत के ऊपर जो कवर चढ़ा होता है, परत चढ़ी होती है, वो इनेमल की होती है, जिसकी वजह से हम लोगों को कभी भी कोई भी डैमेज नहीं होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, the variety of coal in which the deposit contains recognizable trace of the original plant material is, यानी कि कोयले की वह किस्म जिसमें हमें पहचानने योग्य पादपों के ओरिजिनल अवशेष मिलते हैं वो कौन सा है? तो एंथ्रासाइट, बिटुमिनस, लिग्नाइट या पीट। तो देखिए ये सभी कोयले की क्या है, किस्में हैं। तो एंथ्रासाइट सबसे अच्छे उत्तम क्वालिटी का कोल पाया कहा जाता है क्योंकि इसमें 96% तक कार्बन होता है और सबसे ज्यादा देर तक जलता है। दूसरा है बिटुमिनस। बिटुमिनस में क्या होता है आपका 80 टू 90% क्या होता है, इसमें कार्बन परसेंटेज होता है। लिग्नाइट में 70 टू 80% क्या होता है, कार्बन होता है। और जो पीट है, पीट की अगर हम लोग बात करें तो पीट में 55 से लेकर के पैंसठ प्रतिशत तक कार्बन होता है, बाकी वेस्ट कंपोनेंट होता है, वाटर वेपर होती है, वेस्ट मटेरियल होता है। तो सबसे रद्दी क्वालिटी का कोयला जो है वो पीट है। लेकिन पादपों के जो ओरिजिनल अवशेष हमको मिलते हैं वो हमें किसमें मिलते हैं, जो कि पूर्ण रूप से हम उनको पहचान सकते हैं, उसको क्या कहा जाता है, दैट इज पीट कोल में ही हमें मिलता है, यानी कि डी इसका राइट है। अगला प्रश्न है हमारा, Tetraethyl lead is used as, यानी कि टेट्राएथिल लेड का उपयोग किस रूप में किया जाता है? एज अ पेन किलर यानी कि दर्द निवारक के रूप में, फायर एक्सटिंग्विशर अग्निशामक यंत्र में, मॉस्किटो रिपेलेंट यानी कि मच्छरों को बच, मच्छरों से बचने के लिए लोशन के रूप में, या पेट्रोल एडिटिव। तो देखिए बेटा टेट्राएथिल लेड, इसको हम लोग शॉर्ट में क्या कह देते हैं, टीईएल। ठीक है, क्या कहा जाता है इसको, टीईएल कहा जाता है, यानी कि टेट्राएथिल लेड कहा जाता है। तो जो टीईएल है हमारा, यानी कि टेट्राएथिल लेड है, ये क्या है? ये as a anti knocking agent use किया जाता था किसमें? हमारे पेट्रोल में। अब इसकी मात्रा को घटा दिया गया है, ठीक है, नहीं यूज किया जाता, इसकी जगह यूज किया जाता है एथेनॉल, ठीक है, यानी कि एथिल अल्कोहल का इस्तेमाल किया जाता है। क्यों? क्योंकि पेट्रोल को जलाने पर हमारे पर्यावरण में लेड का पोल्यूशन फैलता था और लेड जब हमारे श्वसन तंत्र में पहुंचता है यानी कि रेस्पिरेटरी ट्रैक लंग्स में पहुंचता है तो उसके कारण क्या होता है? उसके कारण हम लोगों को लंग कैंसर कॉज हो जाते हैं और लंग कैंसर कॉज होने की वजह से ही अगर हम लोग देखें तो हम लोगों को प्रॉब्लम होती है। इसीलिए टीएल का इस्तेमाल अब पेट्रोल में नहीं किया जाता। तो टेट्राएथिल लेड का इस्तेमाल पेट्रोल एडिटिव के रूप में यूज किया जाता है, यानी कि डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को सारे प्रश्न समझ में आए होंगे और आपकी तैयारी एडवांस हो रही होगी। तो चैनल को लाइक और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करिए ताकि नेक्स्ट वीडियोस के Notification आपके पास जल्दी आते रहें और आपकी selection आपके हाथों में मिले। तो धन्यवाद।